नमस्कार दोस्तों आप सबकर्मर्टूचर में बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने FND A31-X2-IN1 कंप्यूटर मल्टी मीडिया स्पीकर की रिवीव करने वालों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे सामने स्पीकर का बॉक्स कुछ इस परकार से आजाएगा इस सैट में देखेंगे तो यहां पर भी आपको एक बड़ा वाला स्पीकर देखने को मिल जाएगा जो 13 वाट का आता है छोटो छोटे जो आपको दिख रहे हैं यह 11-11 वाट के आत है चलिए हम बॉक्स की अब अन्बॉक्सिंग करते हैं उसके बाद देखेंगे तो इसे कैसे यूज करना है यह कितने का आता है कितना लाइट खाता है वगयरा वगयरा बॉक्स को खोलने के बाद सबसे पहले आपके सामने एक रिमोट देखने को मिल जाएगा जो एक नॉर करने करना है तो भी आपको एक केबल देखने को मिल जाता है चलते हैं अब आप स्पीकर को अन्बॉक्स करते हैं जैसा कि आप सामने एक डबा सा बड़ा स्पीकर देखने को मिल जाता है यहां पर आपको देखेंगे तो यहां पर बहुत सारी ब्रांडिंग दी गई है जैस कि आपको base कम करना रहेगा, उसके लिए एक separate बटन दिया गया है, audio output करना है, input करना है, उसके लिए भी बटन दिया गया है, on off एक switch दिया गया है, और आपको एक power cable भी देखने को मिल जाता है, जिसकी length आपको 1.5 meter देखने को मिल जाती है, जो कि मेरे हिसाब से सही है, और इसक आपको एक बटन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर इन्होंने बहुत सारी चीजे लिखे रखा है, जैसे आपको कैसे operation करना है, इसको कैसे चलाना है, कैसे क्या करना है, और यहाँ पर आपको एक base भी देखने को मिल जाता है, एक छोटा वाला base है, लेकि दोस्तों यह यहाँ पर भी आपको एक connector देखने को मिल जाता है, इस cable की जो length है यह आपको 1.5 meter देखने को मिल जाती है, और यहाँ पर भी आपको F&D की branding देखने को मिल जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसकी जो जाली है यह भी मजबूत है, अगर आप उंगली से प्रेस करते हैं तो यह अंदर नहीं जाता है, और आपको यह 1.5 meter cable देखने को मिल जाता है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता चुका है, चली अब टेस्टिंग की बारे आती है, मैंने on कर दिया है, वैसे मैं गलत कर रहा हूँ, पहले आपको connect कर लेना है, फिर on करना है, लेकिन क्या करें हमने कर दिया तो कर दिया, इस तरीके से आप अपने कमरे में, आप अपने टीवी के पास, कहीं भी आप इसे आसानी से तरीक से रख सकते हैं, और एकदम भरपूर आवाज ले सकते हैं, चली हमारे पास पुराना सेल था, तो हम पहले पुराना सेल लगाएंगे, पुराना नहीं बोलूँगा, आप आवाज सुनिए एकदम किलियर से, फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका आवाज कैसा है, इसमें बेस कितना है, सब कुछ आप कमेट करके यार बता देना, वेसा अगर खरीपना रहेगा, तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक वहाँ से जाके, अमेजन का लिंक है, वहाँ से जाके आप इसे फिर सिखते हैं, एक बाद आवर में बताते हैं, इसका जो रिमोट है, ये आप सिरिक आउन आउफ ये कर सकते हैं, जब इसके अंदर आप पंड्रेव लगाएंगे, तब ही जाकर ये पूरा बटन फंक्सन का काम नहीं करते हैं, लेकिन जब आपने इसका आवाज आउट्पूट निकाल रहा है, काफी अच्छा उट्पूट है, मेरे ख्याल से बहुत ही खतरना का उट्पूट है, मैंने दूसरे अप्लिकेशन से भी चेक किया, तो थो भी ये सेंट डेसिबल आउट्पूट निकाल लेकिन फिर भी मैंने इसको बहुत देर तर रूच किया, तर जाके इसका मैंने दिवी दिया, क्योंकि एक मिन्ट या एक घंट में रूँ बना बहुत मुश्किल होता है, दोस की बात करूट आप सामने देख सकते हैं, मैंने ये रखा हैं, और ये काफी इसको घुमाना है, इंडम साप के माफ़ी के माचरा ऐसा है खंपंखंगर, देखो खुदी देखो, रपसदार फोग देखा, इतना पावर्फुल इसका देश है, छोता है नकि बहुत फोता है दिया, एक जबद इसका, एक बात में बताना चाहता हूँ कि जिस कमरे में आप इसको रखते हो, अब यहां पे कुछ बटन है, एक बटन है, एक बटन आप आप कर देंगे अब आवास दो, इतना खतरनाका वास है, तो जागा बात भीकर नेवाला इस वीडियो में, आसा करता हूँ दोस्तों आपको इस पीकर पसंद आया होगा, अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो अपनी इस वीडियो को लाइक कर दो, अपने पेस्टों के साथ शेयर कर दो, अगर आप इसको खरीजना चाहते हो, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अमेजन का आफिरेट लिंक दिया है, जाके खरीग लेना, इससे मेरा थोड़ा बहुत कमेशन वीडियो, वीडियो दोखने के लिए अगर आपका बहुत बहुत शुक्रिया है, अगर आपका बहुत बह